हाँ तो गाइस आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इंपॉर्टेंट इन द सेंस कि आज वाली वीडियो में सिंपल मैं बताने वाला हूँ कि बैंक निफ्टी में अपन परफेक्ट एंट्री कहाँ पे ले और परफेक्ट एग्जिट कहाँ पे ले, ठीक है। तो ऐसी एंट्री यहाँ पे बनाई जाए जिससे अपना का स्टॉप लॉस छोटा सा पड़ रहा हो और एग्जिट वहाँ पे लिया जाए जहाँ पे ईजिली अपन को one is to three four या फाइव तक का भी प्रॉफिट मिले, ठीक है। तो सुनो ध्यान से और इसको बैक टेस्टिंग करो, आफ्टर डेट आप अपने रूल ट्रेडिंग में लगा सकते हो, ठीक है। अब देखो सिंपल, मैंने निफ्टी की स्ट्रेटजी रिवील कर रखी है। बहुत सारों का कमेंट आया था कि हमें बैंक निफ्टी का भी चाहिए, तो मैं ज़्यादा सेटअप पे ट्रेड नहीं करता हूँ, सिंपल एक या दो सेटअप पे ट्रेड करता हूँ। जो मेरी निफ्टी वाला सेटअप है वो इसमें एग्जीक्यूट मैं नहीं करता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ी सी वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है और मोमेंटम अच्छा मिलता है। तो इस वाले में मैं जो सेटअप यूज़ करता हूँ वो मैं अभी आपको रिवील कर रहा हूँ, तो आप ध्यान से देखें, ध्यान से समझें। तो बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लेंगे, time frame must be five minute. After that indicator में जाएंगे, आप यहाँ पे सर्च करेंगे स्टॉक, आपको ये दिख रहा है स्टॉक, इसको आप क्लिक करेंगे टू टाइम्स, ओके आप क्लिक करेंगे टू टाइम्स, आपका स्टॉक लग गया इंडिकेटर दो बार, ठीक है। आफ्टर that आपको एक और इंडिकेटर की जरूरत पड़ेगी जो कि है मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज जो होगा वो आपका सिंपल नहीं होगा, आपका होगा मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, ठीक है। इसको आप क्लिक कर लेंगे। अब आपको मैं सिंपल ले चलता हूँ इसकी सेटिंग्स पर। सेटिंग्स कैसे करेंगे जिससे अपना ट्रेड अच्छे से अच्छा हो सके। सबसे पहले EMA की सेटिंग करेंगे। EMA की सेटिंग में जाना है आपको, स्टाइल आप कुछ भी रख सकते हो, कलर रेड ब्लू ग्रीन कुछ भी रख सकते हो। चलो मैं ब्लैक कर लेता हूँ, थोड़ा सा डार्क कर लेता हूँ यहाँ से, ओके कर देता हूँ, ठीक है। इनपुट में आएंगे, input is most important. Input में अपन इसको काटेंगे और यहाँ पे कर देंगे ट्वेंटी, ठीक है। ध्यान रहे ट्वेंटी कर देंगे, ओके कर दिया। अब अपना लग गया EMA, ठीक है। अब सेकंड सेटिंग आती है अपने स्टॉक की। जो स्टॉक का फर्स्ट सेटिंग है आपको बिल्कुल सेम रहने देना है, लेंथ सेम है, जो आपकी ये स्मूथिंग है इसको डिलीट करके थ्री कर देना है। तो आपका क्या होगा fourteen three three, okay done, ये भी सेटिंग डन। नेक्स्ट स्टॉक का सेटिंग क्या है आपका, स्टॉक का सेटिंग है अगला स्टाइल पे फिर से जाना है आपको, अपने लाइन के हिसाब से जो भी अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे सेटिंग कर सकते हो। बट इनपुट में यहाँ पे फोर्टीन की जगह आपको आप कर देना है फिफ्टी, ओके। आफ्टर फिफ्टी के लिए यहाँ पे थ्री थ्री फिर से आपका क्या हो गया, दो दोनों सेटिंग अच्छी तरह हो गया। स्टॉक का क्या है फोर्टीन थ्री थ्री एंड अगला है फिफ्टी थ्री थ्री। अब आपको एक ड्राइंग से लेना है हॉरिजॉन्टल लाइन। आफ्टर डेट आपको यहाँ पे जस्ट पहले वाले में फिफ्टी के आसपास एक ड्रॉ कर लेनी है, जस्ट ऐसे, और सेकंड आपको फिर से यहाँ पे फिफ्टी के आसपास ड्रॉ कर लेनी है ऐसे, ठीक है। आपका सेटअप रेडी है ट्रेडर्स, पक्का रेडी है। अब अपन देखते हैं यहाँ पे ट्रेड कैसे करनी है, ठीक है।
सबसे बड़ा ट्विस्ट इसमें ये है कि अपन कैंडल स्टिक यूज नहीं करेंगे, हम करेंगे हेकनाशी कैंडल स्टिक, ठीक है। हेकनाशी कैंडल स्टिक अपने वॉयलेंस थोड़ा कम करती है, रेड ग्रीन कैंडल्स को थोड़ा सा देखने में जो बेकार लगता है ना कि यहाँ पे बाई कर ले, यहाँ पे सेल कर ले, उसको थोड़ा सा रिड्यूस करती है हेकनाशी कैंडल्स। तो उसके बेसिस पे अपन ट्रेड बनाएंगे। पहले तो अपने EMA सेट हो गया, स्टॉक दोनों सेट हो गए, और अपन ने अब क्या करेंगे, ऊपर से जहाँ पे से टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया जाता है उसके राइट में देखोगे तो कैंडल्स होंगी, वहां से अपन सिंपल क्या करेंगे, हेकनाशी कैंडल्स, ठीक है। हेकनाशी कैंडल्स आपको दिख रही होंगी यहाँ पे लास्ट में है, इसको कर देंगे सिलेक्ट। ये हो गया अपनी हेकनाशी कैंडलस्टिक। यहाँ से अपना थोड़ा सा नॉइस कम हो गया। नॉइस क्या मतलब क्या है, रेड ग्रीन रेड ग्रीन कम हो गया, अपन को एक चार्ट पैटर्न में एक तरीके से समझ आ रहा है। अब एक सेकंड में यहाँ पे एक और बैंक निफ्टी का चार्ट लगा लेता हूँ, आपको कट एंड क्लियर हो जाए, जिसकी वजह से। एक सेकंड रुकना गाइज। हाँ चलिए, मेरे दोनों लग चुके हैं, अब दोनों से देखते हैं। अब अपन आ गए हैं जून फर्स्ट को, ठीक है, जून फर्स्ट को। ये वाला जून फर्स्ट का मैप है, मीन्स चार्ट है। अब अपन को ट्रेड कैसे बनानी है, सबसे major rule, Heikin Ashi candles end होने का टाइम देना है मूविंग एवरेज के ऊपर। जब भी कोई कैंडल मूविंग एवरेज के ऊपर एंड करती है तो अपन को अब समझ आता है कि अब यहाँ से बुलिश मोमेंटम आ सकता है, आएगा नहीं, आ सकता है। तो जस्ट यहाँ पे देखना, यहाँ पे कैंडल इसके ऊपर एंड की है। अब सेकंड कंफर्मेशन क्या है, अपना जो पहला वाला स्टॉक है ना, ये 50 के अबव होना चाहिए, 50 के अबव, और सेकंड वाला भी अबव होना चाहिए। दोनों अगर 50 के अबव होते हैं, हेकनाशी कैंडल इस मूविंग एवरेज के ऊपर बनती है, तो अपन ट्रेड ले सकते हैं इन कॉल, ठीक है। रूल से फिर से बता रहा हूं, मेजर रूल क्या है, हेकनाशी कैंडल्स मूविंग एवरेज के ऊपर एंड होनी चाहिए और 50 के ऊपर ये दोनों स्टॉक अपने रैली करने चाहिए। उसके बाद अपन कॉल के पोजीशंस को बना सकते हैं। First rule. सेकंड रूल, अपन को एग्जिट कहाँ पे करना है, ठीक है, अपन को एग्जिट कहाँ पे करना है। एक सेकंड ड्राइंग को रिमूव कर लेते हैं हम। अब अपन को एग्जिट कहाँ पे करना है, सबसे पहले एग्जिट बटन आपको तब तक नहीं दबाना है जब तक आपका कोई हेकनाशी कैंडल मूविंग एवरेज के नीचे एंड ना कर दे। मींस अपन ने अगर यहाँ पे कॉल बनाई है, जब तक कोई हेकनाशी कैंडल इसके नीचे नहीं एंड कर देता अपन को एग्जिट नहीं करना है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आप जल्दी जल्दी में एग्जिट कर देते हो तो बड़ी जो प्रॉफिट मिलने वाला है, बड़ा प्रॉफिट मिलने वाला है, वो प्रॉफिट नहीं मिल पाता। इन द सेंस यहाँ पर देखते हैं अपन क्या हुआ है। एक सेकेंड ड्राइंग को रिमूव कर लेते हैं पहले। यहाँ पे देखिए, सॉरी ये भी रिमूव हो गया गलती से मेरा। इसका क्या था, 50 पे था ना, एक सेकेंड, 50 पे ये था और 50 पे ये था।
ठीक है। अब देखिएगा इस यहाँ पर देखो, यहाँ पे कॉल बता रहा है, यहाँ पे भी कॉल बता रहा है, ठीक है। फिर यहाँ, यहाँ पे देखो इसके ऊपर ये ग्राफ है, इसके ऊपर भी ये ग्राफ है। अप्रोक्स कहाँ पे कॉल बताया इसने, थर्सडे को, अ, दस बज के बीस मिनट पे कॉल बनाया है और बारह बजे एग्जिट करवा दिया अपनी फर्स्ट पोजीशन, ठीक है, फर्स्ट पोजीशन। अपन चलते हैं यहाँ पे। अब देखिए जून को साढ़े दस बजे अपन के, अ, कॉल दी गई थी, एक सेकंड, साढ़े दस बजे कहीं यहाँ पर कॉल दी गई थी, यहाँ पे कॉल दी गई थी और एग्जिट कहाँ पे किया अपना, बारह बजे, करेक्ट, यहाँ पे। अब देखो इसमें अपन को क्या हो गया, लॉस, ठीक है। अब देखो लॉस कितने पॉइंट का हुआ है, यहाँ से अपन मेजर करेंगे, लॉस हुआ है अपन को अप्रोक्स 50 पॉइंट्स, मींस प्रीमियम में अपन को लॉस हुआ होगा बैंक निफ्टी में सिर्फ 20 पॉइंट्स का। तो ये हो गया हमारा क्या, स्टॉप लॉस, ठीक है, पहला। अब मैं शुरू ही में स्टॉप लॉस क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि स्टॉप लॉस भाई गेम का पार्ट है। अब ऐसा सब आते ही आपने सबसे प्रॉफिट दिखाते हैं, पर ऐसी बात नहीं है भाई, स्टॉप लॉस भी हिट होते हैं। अब देखिए सेकंड चीज, अब यहाँ पे इसने क्या किया, इसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया, इसने हिकन आशी कैंडल ने अपना सिंपल ब्रेक कर दिया मूविंग एवरेज को, और यहाँ पे अपना इसके ऊपर है, अभी अपन एंट्री नहीं बनाएंगे इस कैंडल में। हाँ अब देखो इस वाली कैंडल में जस्ट देखोगे तो एक बज के पचास मिनट पे ये भी इसके नीचे है और ये भी बिल्कुल लाइन पे आ गया, इसके नीचे ही है। तो एक पचास पे अपन ने क्या बनाया, पुट की पोजीशन बनाई। अब मैंने क्या बताया था, पुट की पोजीशन जब तक एंड नहीं करनी, जब तक हिकन आशी कैंडल इस मूविंग एवरेज के ऊपर कोई कैंडल सस्टेन नहीं कर जाता। कैंडल कोई सस्टेन करी नहीं करी, यहाँ पे नीचे है, हाँ जी नीचे है। अब चलते हैं ग्राफ में। अब देखो एक पचास पे अपन को एंट्री मिली, एक पचास कहाँ है, जस्ट यहाँ पे, ठीक है। इसको कर देंगे डिलीट ऊपर वाले को, एक पचास। अब देखो गाइस आपकी एंट्री और प्रॉफिट 312 पॉइंट की रैली, मींस अप्रोक्स 250 पॉइंट इन प्रीमियम। 20 पॉइंट का आपने क्या दिया एसएल, आपने 20 पॉइंट का क्या दिया एसएल, और उसके अगेंस्ट आपने कमाए 250 point premium in bank Nifty. अब देखो ये वाली स्ट्रेटजी आप याद रखना, ये एक मोमेंटम स्ट्रेटजी है, आ, ये है एक मोमेंटम स्ट्रेटजी है। एक सेकेंड, ये आपकी क्या है, मोमेंटम स्ट्रेटजी। आपका अगर मोमेंटम आएगा ना तो ये बिल्कुल नहीं जाने देगी, पूरा का पूरा प्रॉफिट दे के जाएगी। बट अगर साइडवेज मार्केट हुआ तो मे बी उस दिन आपका एक आध स्टॉप लॉस हिट कर सकता है। पर स्टॉप लॉस कितने का पॉइंट का होगा, 20 से 30 पॉइंट, ज़्यादा से ज़्यादा 40 पॉइंट, इससे ज़्यादा स्टॉप लॉस आपका नहीं देगा ये, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट बात भी है स्ट्रेटजी की, इसलिए मोमेंटम स्ट्रेटजी बता रहा हूं क्योंकि बैंक निफ्टी में अच्छे खासे मोमेंटम मिलता है और निफ्टी के लिए मेरा एक अलग स्ट्रेटजी जो कि मैंने आपको रिवील कर रखी, वी वेब वाली, ब्लैक डॉटेड लाइन वाली, ठीक है। अब ये होगी आज का काम। अब थोड़ा चलता है पीछे का, ठीक है। अब आते हैं, आप बोलोगे इसका दिखा दिया, वो तो फॉल ही किया था, चलो पीछे चलते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं है, और पीछे चलते हैं। चलो ये हो गया। अब देखो भाई ये वाली रैली देखो, अपन आए थर्टी फर्स्ट को, मैंने क्या बताया थर्टी फर्स्ट के बाद अपन को क्या करना है, सबसे पहले देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, 9:45 से पहले एंट्री नहीं बनानी।
चाहे वो प्रॉफिट दे चाहे लॉस, 945 से पहले कोई एंट्री नहीं बनेगी अपनी, क्योंकि मे बी वहाँ पे स्टॉप लॉस हंट हो सकता है, ठीक है। अब देखो अपन आए नौ, कौन सा तारीख है ये, थर्टी फर्स्ट को, नौ पंद्रह को यहाँ पे आए, यहाँ पे आए नौ, देखो इतना ज़्यादा मार्केट गिर भी गया, अपन कोई चिंता नहीं है, गिर जाने दो। अपनी स्ट्रेटजी बोल रही है नौ फोर्टी फाइव से नाइन फोर्टी फाइव से पहले एंट्री नहीं लेनी तो नहीं लेनी। यहाँ पे नाइन फोर्टी फाइव हुआ हुआ, अपनी स्ट्रेटजी क्या बोल रही है, मूविंग एवरेज के नीचे है, है, ये भी इसके नीचे है, ये भी इसके नीचे है, तीनों ने अपन को बता दिया कि इसके नीचे है। तो 945 पे अपनी एंट्री बनती है, किस दिन बनती है, थर्टी फर्स्ट को। थर्टी फर्स्ट को अपनी 945 पे एंट्री बनती है, किस तरफ, पुट तरफ अपनी एंट्री बन रही है, पुट तरफ, ठीक है। अब देखिएगा इसे पुट तरफ एंट्री बनाई। अब मैंने क्या बताया था, कोई भी कैंडल अगर अच्छी तरह सस्टेन कर जाए मूविंग एवरेज के ऊपर तो एग्जिट करना है, कोई से सस्टेन करी नहीं करी, जस्ट टच करके वापस रिवर्स कर गई। अब गाइस सिंपल देखो 945 पे अपनी एंट्री थी, अब ये वाली कैंडल देखो यहाँ पे इसने एग्जिट दिया है, ये वाली कैंडल अप्रोच की है ऊपर तरफ और एंड भी की है। ये कौन सी कैंडल है, दो बज के बीस मिनट, ठीक है। 945 पे एंट्री और दो बज के बीस मिनट पे एग्जिट। अब चलते हैं मैप चार्ट पे, क्योंकि ये कैंडल स्टिक नहीं है, कैंडल स्टिक चार्ट पे चलते हैं 31 को, 31 चलते हैं पीछे, 31 कहाँ है, 31 कहाँ है, 31 ये रहा, ड्राइंग को कर लो रिमूव। अब सुबह सुबह मार्केट में देखो बहुत ज़्यादा पब्लिक होगी, इतनी बड़ी रैली देखी होगी ये वाली, अब लगेगी भाई इतना तो गिर चुका है मार्केट, कितना गिरेगा। और यहाँ से आदमियों ने बनाई कॉल और फंस गए पुट में। और मैंने जो स्ट्रेटजी बताई वो मोमेंटम स्ट्रेटजी है, अपने को प्रॉफिट देगी नहीं तो स्टॉप लॉस देगी तो छोटा सा देगी, ठीक है। तो फिर से अपन ने क्या किया, सिंपल इस वाली स्ट्रेटजी पे आए जो मैंने बताया था 945 पे एंट्री। अब 945 ढूंढो कहाँ पे, 945, 945 ये रहा, 945 पे अपन ने कर लिया मार्क, यहाँ पे हुई अपनी एंट्री और अपनी एग्जिट का मैंने बताया था नौ बज सॉरी दो बज के बीस मिनट, दो बज के बीस मिनट का है अप्रोक्स। यहाँ पे देखो उस वाली ने अपन को एंट्री भी बताई है कहाँ लेनी है, ठीक है, आपको कुछ दिमाग नहीं लगाना, और एग्जिट भी बताया आपको कहाँ लेना है, ठीक है, एग्जिट भी बताया आपको कहाँ लेना है, एंट्री भी बता दी, एग्जिट भी बता दिया। अब यहाँ से आप पॉइंट काउंट करो, अप्रोक्स कितना दिया, 220 point, means approx 150 point in premium. Premium में 145 पॉइंट का इंक्रीज होना मजाक नहीं है, ठीक है। तो गाइस देखो सिंपल चीज, ये एक मोमेंटम स्ट्रेटजी फिर से बता रहा हूँ, जिस दिन साइडवेज मार्केट होगा प्रॉफिट देगी, पक्का देगी, अगर मोमेंटम मिला तो कम देगी, मे बी आपका एक स्टॉप लॉस लग जाए, पर स्टॉप लॉस आपका सस्ता लगेगा, छोटा लगेगा। आप देख सकते हो, देखो ये वाला देखो कितना रेंज बाउंड मार्केट, आपको 3-4 एंट्री मिली है। एक और मेजर पॉइंट, गोल्डन पॉइंट बता देता हूँ इस स्ट्रेटजी का, अगर आपको दिन में 2 से ज़्यादा एंट्री मिलती है तो उस दिन आप ट्रेडिंग अवॉइड करो, क्योंकि उस दिन मार्केट वॉलेटाइल है और स्टॉप लॉस हंट कर रहा है, तो उस दिन मार्केट में आपको कुछ नहीं मिलने वाला। जैसे ये देखो कई बार एंट्री दे रहा है, आपको एंट्री नहीं लेनी, अभी कई बार एंट्री नहीं भी देगा ना तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, तो भाई अगले दिन आपको अच्छा खासा पॉइंट दे के जाएगी। सेकंड चीज़ देखो, अब ये वाली रैली देखो, ये वाली रैली देखो ना भाई, आप क्या देख रहे हो, 26 की रैली देखो, कहीं भी आपको सेलिंग का मिला नहीं मिला, पूरे दिन बाई है, कहीं पे आपको एग्जिट बोलने को मौका मिला नहीं मिला, पूरे दिन आपको देखो ध्यान से देखो, पूरे दिन बाइंग बाइंग दिए, पूरे दिन बाइंग दिए, है ना। अब 26 पे चलते हैं अपन, 26 पे आगे देखो एक सेकंड, अब यहाँ पे कईयों ने पुट की पोजीशन बनाई होगी। देखो 26 में देखो ये सुबह से ही अपन को बाइंग दिए, buying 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 buying, और कहीं पे एग्जिट का अपन को सिग्नल भी नहीं दिया। तो अपन ने कुल मिला के 9:45 कहाँ है ये रहा, 9:45 से बिल्कुल लास्ट तक की रैली कैप्चर की है 400 पॉइंट की आराम से। भाई सही बता रहा हूँ, आपका अगर 2 दिन भी स्टॉप लॉस हिट करेगा ना, और अगर एक दिन टारगेट हिट कर गया ना, तो आपका स्टॉप लॉस 7-8 दिन का स्टॉप लॉस एक दिन में निकाल देगा। और आपका स्टॉप लॉस भी इसमें बहुत कम लगता है, टारगेट भी अच्छे मिलते हैं। टारगेट अपन को पता है यहाँ पे मिलते हैं अप्रॉक्स वन इस टू सिक्स से ऊपर ऊपर, और अगर स्टॉप लॉस हिट होता है तो 1% या 2% ऑफ कैपिटल आप जैसे उसमें ट्रेड करना चाहते हो तो। तो गाइज ये थी मेरा सेटअप बैंक निफ्टी के लिए, परफेक्ट एंट्री और परफेक्ट एग्जिट के लिए। तो चलिए गाइस चलते हैं, जय श्री राम।